Hello friends, welcome to my new video. तो आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं, जिस टॉपिक के बारे में यूजुअली कोई भी बात नहीं करता, लेकिन जो टॉपिक आपके लिए और मेरी ज़िंदगी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ऐसा टॉपिक है जिसको हमारे को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वो टॉपिक क्या है? वो टॉपिक ये है कि what women want in men, कि औरतों को एक आदमी में क्या चाहिए होता है या फिर एक वुमेन एक मैन में क्या क्वालिटीज़ देखती हैं। तो इससे पहले कि हम इस बारे में बात करें कि एक वुमेन क्या क्वालिटीज़ देखती है एक मैन के अंदर, हम पहले इस बारे में बात करेंगे कि एक वुमेन कौन सी क्वालिटीज़ को अवॉइड करती हैं एक मैन के अंदर। तो वो चीज़ समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम एज अ मैन उस चीज़ को नहीं समझेंगे तो हमारे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आएंगी और हमारा रिलेशनशिप उस कारण फेल भी हो सकता है। उसके जिम्मेदार सिर्फ हम होंगे, लेकिन हम गलती किसकी बताएंगे? लड़की की। तो सबसे पहली चीज़ जो लड़कियों को लड़कों में बिल्कुल भी पसंद नहीं आती वो है इनसिक्योरिटी। जहाँ पे लड़के इनसिक्योर रहते हैं अपने आप को लेकर कि कहीं मेरे को छोड़ तो नहीं देगी, जहाँ पे वो रिलेशनशिप को डाउट करते हैं, खुद को डाउट करते हैं। तो जो इनसिक्योरिटी होती है वो सामने वाले आपके ऑपोजिट सेक्स को वो चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। दूसरी चीज़ है लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस। जब एक लड़का खुद को लेकर सेल्फ कॉन्फिडेंट नहीं होता कि मैं ये कर पाऊंगा, मतलब कि वो जो भी काम करता है उस चीज़ में वो अपने आप को डाउट करता है। अगर कोई भी काम करने से पहले आप अपने आप पर डाउट करोगे तो वो काम कभी कर ही नहीं पाओगे। तो जब इंसान के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी होती है तो वो चीज़ रिलेशनशिप में सामने वाले पार्टनर को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। जो तीसरी चीज़ है जो एक पार्टनर को आपके अंदर एक एज अ मैन जो चीज़ें पसंद नहीं आएंगी वो है कि जब आप इमोशनली वीक होते हो, कि जब सामने वाला, जब आपकी कोई फीमेल पार्टनर होती है वो कोई ऐसी हरकतें कर देती है, कोई ऐसी बातें बोल देती है छोटी छोटी मोटी, जिससे आप बहुत ज़्यादा इमोशनली अफेक्ट हो जाते हो और आप उस चीज़ को बहुत बड़ा बना देते हो और उसके लिए एक बहुत बड़ा इमोशनली ड्रामा क्रिएट हो जाता है। तो जो छोटी छोटी चीज़ें होती है, जब इस आदमी उस चीज़ को बहुत बड़ा बनाता है तो वो चीज़ें तभी होती है जब आदमी इमोशनली वीक होता है, और इमोशनली वीक लड़के जो होते हैं वो लड़कियों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आते। जो चौथी चीज़ है वो है lack of self confidence, lack of self respect और लैक ऑफ सेल्फ लव या फिर लैक ऑफ सेल्फ केयर। जब इंसान अपने आप से प्यार ही नहीं करेगा तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जो सामने वाली लड़की है वो आपसे प्यार करेगी? जब आप अपनी खुद की रिस्पेक्ट करोगे ही नहीं, जब आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट ही नहीं करते तो सामने वाला पार्टनर आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेगा, और अगर आपका पार्टनर आपकी रिस्पेक्ट ही नहीं करता तो उस रिलेशनशिप में रहने का फ़ायदा ही क्या है। और जो लास्ट चीज़ है वो ये है कि जब एक लड़का रिलेशनशिप फोकस्ड होता है, जब उसकी ज़िंदगी में एक लड़की के पे लड़की के पे फोकस करने के अलावा दूसरा कोई ज़िंदगी में काम ही नहीं होता, वो सुबह शाम किस पे फोकस कर रहा होता है? लड़की पे या फिर रिलेशनशिप पे, जो कि एक एज अ मैन एक लड़के के लिए बहुत गलत चीज़ है। तो एक्चुअली में एक लड़की को एक लड़के में एक्चुअली में क्या चीज़ें चाहिए होती हैं? A woman want man who have a sense of purpose and ambition in his life. एक लड़की को एक ऐसा लड़का चाहिए जिसकी ज़िंदगी में कोई सेंस ऑफ पर्पस हो और एक एम्बिशियस हो। हर लड़की को एम्बिशियस लड़का पसंद आता है, चाहे आप ये किसी भी लड़की से, फीमेल पार्टनर से अपनी पूछ सकते हो कि what type of a guy you will like. तो सब लड़कियां, 99% लड़कियां यही बोलेंगी कि हमारे को एम्बिशियस लड़के पसंद आते हैं। क्यों? अगर एक लड़का सारे टाइम लड़की पे फोकस करता रहेगा, रिलेशनशिप पे फोकस करता रहेगा, तो वो काम पे तो फोकस कर ही नहीं रहा।
आगे चल के सक्सेसफुल नहीं होगा, आगे चल के लाइफ में स्ट्रगल करेगा। तो लड़की क्या सोचेगी सबकॉन्शियसली कि अभी ये अपने फोकस काम के कर नहीं रहा, मिशन पे फोकस कर नहीं रहा, आगे चल के स्ट्रगल करेगा, तो इसके साथ किसको स्ट्रगल करना पड़ेगा, अगर मैं इसके साथ रहूंगी तो मुझे भी करना पड़ेगा, मेरे बच्चों को भी करना पड़ेगा। तो इसलिए लड़कियों को रिलेशन फोकस लड़के बिल्कुल भी पसंद नहीं आते। लेकिन अगर वही लड़का रिलेशन पे फोकस ना करके मिशन पे फोकस कर रहा है, अपने काम पे फोकस कर रहा है, तो लड़की को क्या लगेगा कि हाँ यार इसके अंदर डिटर्मिनेशन है, ये एम्बिशियस है, अपने काम पे फोकस कर रहा है, आगे चल के पैसा कमाएगा, सक्सेसफुल होगा। इसकी सक्सेस का मतलब मेरी सक्सेस, मेरे बच्चों की सक्सेस, इसकी सक्सेस में मैं भी इसके साथ रहूंगी तो मेरे को भी एंजॉय करने को मिलेगा और मेरे बच्चों को भी एंजॉय करने को मिलेगा। इसीलिए आप एक लड़के होके इस चीज़ को समझ लो। मेरे को भी बहुत टाइम लगा इस चीज़ को समझने समझने के लिए कि आपको चीज़ कोई समझाएगा नहीं, ना न्यूज़ चैनल्स वाले, ना मूवी वाले, ना गाने वाले। ये चीज़ आपको बुक्स से समझनी पड़ेगी और ज़्यादातर बच्चे बुक्स नहीं पढ़ते, इसलिए मैं आपको ये चीज़ समझा रहा हूँ कि एक लड़की को रिलेशनशिप पे जो लड़का फोकस करता है, जो सारे दिन कॉल करता रहता है, मैसेज करता रहता है, कहाँ पे हो, क्या कर रहे हो, सारे दिन बस उसी के बारे में सोच रहा सोच रहा होता है और काम पे फोकस नहीं करता है, ऐसे लड़के लड़कियों को बिल्कुल भी पसंद नहीं होता और बहुत जल्दी आपका ब्रेकअप हो जाएगा अगर आप रिलेशनशिप फोकस्ड हो तो, क्योंकि ये चीज़ें मेरे साथ हो चुकी है और मैं नहीं चाहता कि मेरे किसी भी व्यूअर के साथ ये चीज़ें हों। तो एक लड़के को किस पे फोकस करना चाहिए? अपने पर्पस पर और एक ज़िंदगी में एम्बिशन पे, क्योंकि एक लड़की को एक्चुअली में ऐसा लड़का चाहिए जो जिसके पास एम्बिशन हो, जिसके पास कोई ज़िंदगी में सेंस ऑफ पर्पस हो। ज़रूरी नहीं है कि आप रिच हो या फिर हैंडसम हो। अगर आप रिच नहीं हो, हैंडसम नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपकी अच्छी बॉडी नहीं है, that doesn't matter, आप बना सकते हो। लेकिन अगर आपके पास एम्बिशन है, पर्पस है, ड्राइव है, डिटर्मिनेशन है कुछ बड़ा करने की ज़िंदगी में, तो आपका पार्टनर आपसे ज़रूर अट्रैक्टेड रहेगा और आपको कभी भी छोड़ के नहीं जाएगा और कभी भी आपका ब्रेकअप नहीं होगा। तो आशा करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो कोई भी कीमती फीडबैक अपना देना चाहो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर देकर जाना, मुझे बहुत खुशी होगी आपके जवाब का रिप्लाई करने में। आज आपने मेरे को इतना कीमती समय दिया उसके लिए दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, bye bye.